Off grid solar system पर जाना चाहिए या On-grid solar system पर जाना चाहिए। मैं आपको यहाँ पर एक आसान भाषा में समझाता हूँ कि off grid solar system और On-grid solar system क्या होते हैं। अब जैसे कि आपके यहाँ पर लाइट पूरे दिन रात आती है, 24 घंटे लाइट आती है, मतलब 24 घंटे या 23 घंटे लाइट आती है, तो आप On-grid system को लगा सकते हैं। मतलब कि On-grid system में आपको बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। On-grid system में आपको एक नेट मीटर लगाना होता है, जो कि आपकी जो दिन में पावर जनरेट होती है, सपोज कीजिए आपकी 10 यूनिट जनरेट हो रही है और आप 5 यूनिट ही कंज्यूम कर पा रहे हैं दिन में, तो आपकी जो 5 यूनिट बची हुई है वो ग्रिड में चली जाती है, मतलब कि बिजली विभाग को चली जाती है। मतलब कि जो आपका नियर बाई खंबा होगा जहाँ से आपकी वायर आ रही होगी उसमें वो चली जाएगी और रात के समय में उस भेजी हुई लाइट को आप यूज कर सकते हैं। मतलब कि अगर आपने 10 यूनिट सेल कर दी तो 10 यूनिट आप उसको यूज कर सकते हैं। इस तरह से लेना देना ग्रिड के साथ में आपका चलता रहेगा, बिजली विभाग के साथ में आपका चलता रहेगा कि आपने 10 यूनिट ज़्यादा पावर जनरेट होगी तो आपने ग्रिड को दे दी और रात के समय में आपने ग्रिड से ले ली, तो माइनस प्लस होकर जो भी महीने का बिल आएगा वो आपके बिल आ जाएगा। हो सकता है बिल आपको माइनस में आए या हो सकता है कुछ प्लस में आए, कुछ आपको पैसे देने पड़ जाएं अगर आपने आपकी पावर जनरेशन से ज़्यादा लाइट यूज कर ली है तो। On-grid system में आपको बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, बैटरी नहीं लगती है। On-grid system वहीं काम करते हैं जहां आपकी लाइट तेईस चौबीस घंटे आती है। अगर आपके दिन में लाइट आ रही है तो ही आपका On-grid system काम करेगा, बिजली बनाएगा। अगर आपके दिन में लाइट जा चुकी है, चली गई है, तो On-grid system लाइट नहीं बनाएगा, पावर जनरेट नहीं होगी, आपकी पावर जनरेट वहीं पर रुक जाएगी। Off grid system वो होते हैं कि जहां पर आपको अपना ही सेटअप लगाना होता है, ग्रिड से कोई मतलब नहीं होता, बिजली विभाग से आपको कोई मतलब नहीं होता, सिर्फ आप अपना एक सेपरेट सिस्टम लगाते हैं और उसमें आप बैटरी बैकअप रखते हैं रात के लिए, और दिन में बैटरी आपके पावर सिस्टम से, Solar system से चार्ज होती है, रात में आप बैटरियों से यूज करते हैं। ये Off-grid system होता है जिसमें आपके बैटरियों का खर्चा बढ़ जाता है। On-grid system में आपके बैटरियों का खर्चा बच जाता है, मतलब बैटरी का खर्चा नहीं होता तो वो कुछ सस्ता पड़ता है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा On-grid system क्या होते हैं और Off-grid system क्या होते हैं। अगर आपके यहाँ लाइट 10, 12, 15 घंटे कट होती है, 8-10 घंटे कट होती है, तो आपको Off-grid system पर जाना चाहिए। अगर आपके यहाँ लाइट अच्छी आती है तो आपको On-grid system पर जाना चाहिए। On-grid system पर गवर्नमेंट की तरफ से subsidy भी मिलती है, जिसके बारे में हम किसी नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको कुछ समझ में आया होगा, कुछ आपको हेल्प मिली होगी। अगर आपको कुछ हेल्प मिली हो, जरा भी यूजफुल वीडियो लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।